विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों उम्मीदवारों को टिकट दे रहे हैं। कुछ पार्टियों ने कीटों का वितरण कर दिया है, लेकिन दो बड़ी पार्टियों कांग्रेस और बीजेपी में टिकटों को लेकर पेच फंसा हुआ है। बीजेपी पार्टी ने हरियाणा में एनआईटी फरीदाबाद, महेंद्रगढ़ और सिरसा की टिकटों की अभी घोषणा नहीं की है। पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर रामविलास शर्मा बीजेपी के बहुत बड़े नेता हैं। Mahendergarh vidhansabha से पांच बार विधायक बन चुके हैं। डॉ मंगल सेन के बाद में बीजेपी के लिए केवल प्रोफेसर रामविलास शर्मा का नाम आता है। बीजेपी की हरियाणा में एक एक भी सीट नहीं होती थी, उसे समय से रामविलास शर्मा लगातार पार्टी के लिए संघर्षशील रहे हैं। आज टिकटों की घोषणा नहीं होने को लेकर कार्यकर्ताओं ने मीटिंग की। पहले तो पूर्व शिक्षा मंत्री रामविलास शर्मा के यहां पर आने की कोई सूचना नहीं थी, केवल कुछ मुख्य कार्यकर्ता ही जय राम सदन पर पहुंचे थे। लेकिन अचानक पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर रामविलास शर्मा जय राम सदन पर पहुंच गए। प्रोफेसर रामविलास शर्मा ने कार्यकर्ताओं को सूचना दी कि कल बुधवार को सुबह 10 बजे जय राम सदन पर पहुंचे। यज्ञ हवन के बाद नामांकन किया जाएगा। कार्यकर्ताओं से अनुरोध किया कि सभी सुबह 10 बजे जयराम सदन पर एक हवन के कार्यक्रम में पहुंचे। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि यदि टिकट नहीं मिलती है तो पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर रामविलास शर्मा निर्दलीय उम्मीदवार भी हो सकते हैं।